देश भर के साथ उत्तराखंड में भी किशोरों को टीका लगाने का जो क्रम है वो शुरू हो चुका है। सीएम पुष्कर सिंह धामी ने Dehradun में वैक्सीनेशन का शुभारंभ किया है। बन्नू स्कूल है जिसे वैक्सीनेशन अभियान के लिए केंद्र बनाया गया है, वहीं पहुंचकर फीता काटकर सीएम ने शुभारंभ किया है वैक्सीनेशन का। पंद्रह से अठारह साल के किशोरों को ये वैक्सीन लगाई जा रही है। छह लाख से ज्यादा बच्चों को वैक्सीन लगाई जानी है। इस बात को सुनिश्चित करने के लिए पूरे देश के साथ आज उत्तराखंड में भी वैक्सीनेशन का ये महाअभियान शुरू हुआ है। पंद्रह से अठारह साल के किशोरों को ये वैक्सीन लगनी है, जिसकी शुरुआत कैसे हुई उत्तराखंड में, देखिए आप इन तस्वीरों में। शुभारंभ हुआ है, फीता काट करके मंत्री पुष्कर सिंह धामी ने वैक्सीनेशन का आगाज कर दिया है। उत्तराखंड में भी बन्नू स्कूल है जहां पर सेंटर बनाया गया है वैक्सीनेशन का, जहां टीनेजर्स को लगाई जा सकती है। पंद्रह से अठारह साल के किशोरों को ये वैक्सीन लगाई जा रही है। छह लाख से ज्यादा बच्चों को वैक्सीनेट किया जाएगा, ये टारगेट है। और उधर नैनीताल में भी पंद्रह से अठारह साल तक के बच्चों को वैक्सीन लगाई जा रही है। नैनीताल की अगर आप बात करें तो फ्लैट्स मैदान में वैक्सीनेशन सेंटर बनाया गया है। डी एम धीराज गर्भयाल ने बताया कि जिले के तिरसठ हजार बच्चों को वैक्सीनेट करने के लिए तीन सौ सत्तावन सेंटर बनाए गए हैं।
से अठारह साल के बच्चों के लिए वैक्सीन लग रही है, जो कि कोवैक्सीन लग रही है। तो क्षेत्रीय प्रबुद्ध जनता से मेरा निवेदन यह है कि अधिक से अधिक संख्या में बी एस एफ फ्लैट में वैक्सीनेशन का कार्यक्रम चल रहा है और वो बच्चे जिनका दो हज़ार चार से लेकर दो हज़ार सात तक डेट ऑफ बर्थ क्लियर है, वो प्लीज़ अपने को वैक्सीनेट जरूर करवाएं। और हमने पूरे स्कूल में जो हमारे यहाँ अभी छुट्टियाँ हुई हैं उनके साथ भी कोऑर्डिनेट किया हुआ है, उनको हमने बताया है कि आप मैसेज कन्वे करिए और जब बच्चे जहाँ भी रहते हैं सेकेंड डोज अगर लंबा टाइम अगर उनका ड्यूरेशन है विंटर वैकेशन का, तो उसके बाद वो लोग यहाँ अपने जो सर्टिफिकेट्स हैं वो सबमिट करेंगे।
इकसठ हज़ार बच्चे ऐसे हैं जिनका वैक्सीनेशन होना ज़रूरी है। तो इसमें तीन सौ सत्ताईस हमारे स्कूल, सत्तावन स्कूल्स ऐसे हैं जहाँ पे हमारे बच्चों का वैक्सीनेशन होगा। इसलिए हमारे पूरे जनपद के जितने भी बच्चों का वैक्सीनेशन होना है, जितने स्कूल्स में, इंटर कॉलेजेस में या फिर डिग्री कॉलेजेस में हमारा वैक्सीनेशन होना है, तो उसका रोस्टर हम लोगों ने जारी कर दिया है। ये लगातार तीन तारीख से लेकर लगातार दस तारीख तक तो चलेगा।
ग्राउंड पर तैयारी कैसी है, कैसे चल रहा है वैक्सीनेशन, जानने के लिए हम रुख करेंगे हमारे सहयोगी विनोद का, Dehradun से हमारे साथ जुड़ेंगे। तो विनोद बताइए, अब तो एक बजे तक का वक्त हो गया है, वैक्सीनेशन शुरू हुए घंटों बीत चुके हैं, कुछ घंटे बीते हैं, किस तरीके की तस्वीरें आ रही हैं, क्या जानकारी आ रही है, व्यवस्थाएं कैसी हैं खासकर?
बिल्कुल स्नेहलता, देखिए आज पूरे प्रदेश भर में आज पंद्रह से अठारह साल तक के बच्चों के लिए वैक्सीनेशन का अभियान का आज शुभारंभ मुख्यमंत्री की ओर से किया गया है। और आज जिस तरह से कोविड की तीसरी लहर का अंदेशा राज्य सरकार के पास है, देश प्रदेश में लगातार अब सख्ती बरतने की तरफ राज्य मुड़ रहा है। ऐसे में पूरा प्रदेश भर में आज लगातार छः लाख से ज़्यादा ऐसे बच्चे हैं जो पंद्रह से अठारह साल तक के बीच में है। यानी राज्य सरकार की ओर से ये लक्ष्य रखा गया है कि जल्द से जल्द जो भी इस उम्र के बच्चे हैं उनको वैक्सीनेट कर दिया जाए कि ताकि तीसरी लहर के अंदेशे को देखते हुए सुरक्षा कवच इन बच्चों को भी दे। और एक महत्वपूर्ण बात स्नेहलता, मैं ये भी बता दूं कि मैं अभी उत्तराखंड सचिवालय में मौजूद हूं और जिस तरह से देवभूमि उत्तराखंड में लगातार कोविड के मामलों का ग्राफ बढ़ा है, कल ही दो सौ उनसठ मामले राजधानी Dehradun और पूरे प्रदेश भर के आए हैं। उसको देखते हुए आज अभी मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की अध्यक्षता में एक हाई लेवल की बैठक चल रही है। कोविड को लेकर ये बैठक है और मैं तस्वीरें आपको दिखाऊं कि सारे प्रशासनिक अधिकारी इस बैठक में मौजूद हैं। स्वास्थ्य मंत्री धन सिंह रावत इस बैठक में मौजूद हैं और जिस तरह से I S B T हो, हवाई अड्डा हो, रेलवे स्टेशन हो या तमाम जितने भी स्थल है जहाँ पर भीड़ भाड़ इलाके हैं, वो वाले इलाके हैं या जो जहाँ पर भी यात्री आते हैं, वहाँ पर किस तरह की व्यवस्था अब राज्य सरकार की ओर से की जाएगी उसको लेकर विचार विमर्श इस बैठक में चल रहा है। और ये भी महत्वपूर्ण मैं आपको बताऊं स्नेहलता, क्योंकि अब कोविड के मामले बढ़ रहे हैं तो स्कूलों को लेकर भी राज्य सरकार कुछ बड़ा निर्णय ले सकते हैं। हालांकि आज केवल विचार विमर्श ही इस बैठक में चल रहा है, लेकिन प्रशासनिक अधिकारी यहाँ पर मौजूद थे, जितने भी पुलिस के वरिष्ठ अधिकारी हैं वो यहाँ पर मौजूद थे और इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी यहाँ पर मौजूद हैं। और कोविड के मामलों को लेकर जिस तरह से अभी बढ़ोतरी देखी गई है, राज्य की जो सीमाएं हैं, चाहे हिमाचल राज्य से मिलता हुआ हो, उत्तर प्रदेश की सीमा से हो या फिर तमाम जितने भी राज्य की सीमाएं हैं, वहाँ पर विशेष सख्ती बरतने के निर्देश यहाँ पर दिए गए हैं।
हम्म हम्म बिल्कुल विनोद, जो आपने जानकारी दी है ये बड़ी जानकारी है।
हालांकि आज थोड़ी अच्छी बात और।
दर्शकों को हम फिर से रिवाइंड करके बताएं कि Dehradun में कोरोना को लेकर स्वास्थ्य विभाग की बड़ी बैठक चल रही है। लगातार बढ़ते कोरोना के नए मामले को लेकर सीएम की अध्यक्षता में सचिवालय में ये बड़ी बैठक ऑर्गेनाइज की गई है। बॉर्डर पर हर दिन पच्चीस हजार कोविड टेस्ट का टारगेट है। प्रदेश में आने वाले लोगों के लिए सख्त नियम हो सकते हैं, ये भी जानकारी आ रही है। स्कूलों के बंद होने संबंधित चीजों पर भी कुछ फैसला आ सकता है, ये भी जानकारी मिल रही है। कल एक स्कूल में पिचासी बच्चे कोरोना पॉजिटिव हुए थे, जहां चार सौ अठासी सैंपल भेजे गए थे, उसमें से रिपोर्ट जब आई तो फिर हड़कंप मचा है। और अब सचिवालय में ये बड़ी बैठक चल रही है सीएम की अध्यक्षता में। यहां इस बैठक पे हमारी निगाहें टिकी हैं, क्योंकि जैसे ही यहां से कोई बड़ी जानकारी मिलेगी ABP Ganga पर हम आपको सबसे पहले बताएंगे, क्योंकि अब सरकार बढ़ते मामलों को देखकर कोई सख्त कदम उठा सकती है, ये जानकारी मिल रही है।
तो चलिए इस बैठक के बारे में थोड़ी और डिटेल लेते हैं। विनोद फॉलो कर रहे हैं इस खबर को सुबह से, वो जानकारी देंगे। विनोद, ये बताइए कि अब कितने और देर तक चलेगी ये बैठक और कब तक उम्मीद की जाए कि बैठक खत्म होगी और कोई बड़ी जानकारी आ सकती है या नहीं?
जी स्नेहलता, देखिए करीब आधा घंटा हो गया है कि जब मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी की अध्यक्षता में ये हाई लेवल की बैठक जारी है। स्वास्थ्य मंत्री धन सिंह रावत इस बैठक में मौजूद हैं और जितने भी प्रशासनिक अधिकारी हैं इस बैठक में मौजूद हैं। इस बैठक का भी मैं केवल अभी विचार विमर्श चल रहा है। अगर कोविड के मामलों में बढ़ोतरी ऐसे ही होती रही तो राज्य सरकार की ओर से जो सख्ती पूर्व में जारी थी उसकी ही एस ओ पी को निर्धारित कर दिया जाएगा, क्योंकि अब मामले बढ़ रहे हैं। omicron के कई मामले उत्तराखंड में आ चुके हैं। इससे अलावा कोविड के मामलों में बढ़ोतरी की जा रही है और इससे अलावा जो बॉर्डर्स हैं, बॉर्डर्स पर सबसे जो चेकिंग अभियान है और कोविड जांच कर बढ़ाने को लेकर दिशा निर्देश पहले ही सभी प्रदेश के जिलाधिकारियों को राज्य सरकार की ओर से दे दिए गए हैं कि जितने भी जिलाधिकारी हैं वो अपने अपने इलाकों में जो सीमाएं हैं वहां पर कोविड की जांच बढ़ाई जाए।
हम्म
और इसके अलावा अगर बात करें कि जितने भी लोग अब उत्तराखंड में आते हैं या जैसे कि दूसरी लहर में हमने देखा कि पूरी सख्ती राज्य सरकार की ओर से बरती गई, चाहे वो I S B T हो, रेलवे स्टेशन हो, एयरपोर्ट हो या तमाम ऐसे पर्यटक स्थल जहाँ पर भीड़ भाड़ लोगों की रहती है, वहां पर विशेष सख्ती बरतने के निर्देश अब यहां पर दे दिए हैं। इस बैठक का मकसद यही है कि जिस तरह से अब राजधानी Dehradun और पूरे प्रदेश में अब कोविड के मामले बढ़ रहे हैं, उसको देखते हुए राज्य सरकार किस तरीके से रियायत को छोड़कर अब सख्ती बरती जाए, क्योंकि सबसे महत्वपूर्ण सरकार का यही रोल होगा कि जो अभी तीसरी लहर का अंदेशा है उससे ठीक पहले अपने सभी बचाव कर लिए।
हम्म हम्म
आज खुशखबरी जरूर इस बात की है कि जो बच्चे हैं यानी पंद्रह से अट्ठारह साल तक के जो बच्चे हैं उनको वैक्सीनेट करने का अभियान आज से प्रारंभ हो गया है और छह लाख से ज़्यादा करीब के बच्चों को छह लाख से ज़्यादा बच्चों को वैक्सीनेट करने का आज से अभियान ये शुरू हुआ है।
हम्म ठीक है विनोद, ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। अगर ये बैठक सिर्फ वैक्सीनेशन को लेकर डिजाइन की गई है तो भी अहम है, क्योंकि आने वाले वक्त में छह लाख का टारगेट कैसे अचीव करना है ये ज़रूरी होगा।
उसमें करीब पहले दिन एक लाख से ज़्यादा बच्चों।
इसके इतर अगर कोरोना को लेकर कोई दूसरे नियम बनाए जाते हैं तो वो भी बहुत ज़रूरी होगा, उसे किस तरीके से एग्जीक्यूट करना है, कहाँ कहाँ प्रिकॉशन लेनी है, ये सारी चीज़ें बेहद अहम होंगी जो इस मीटिंग से निकल करके सामने आएंगी। हम आपका रुख करेंगे जब कभी भी अपडेट मिलेगी। शुक्रिया विनोद। Dehradun से आई खबर का रुख करते हैं। सूत्रों के हवाले से बड़ी खबर मिल रही है कि दो लोकल पार्टी का आम आदमी पार्टी में विलय हो सकता है। बी जे पी और कांग्रेस के कुछ कार्यकर्ता भी पार्टी ज्वाइन कर सकते हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री केजरीवाल सदस्यता दिलवाएंगे। तो आपको बताएं, केजरीवाल आज Dehradun तो आने वाले हैं, लेकिन इससे जुड़ी ये बड़ी खबर है कि दो लोकल पार्टी का आम आदमी पार्टी में विलय संभव है। इसके साथ माना यह भी जा रहा है कि बी जे पी और कांग्रेस के कुछ कार्यकर्ता भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी सदस्यता अरविंद केजरीवाल ही दिलवाएंगे। तो आज आपके लिहाज से ये बहुत अहम दिन है।
तो यही हम कह रहे थे कि दिल्ली से के सीएम अरविंद केजरीवाल Dehradun पहुंचे हैं और Dehradun में आज नव परिवर्तन अभियान की शुरुआत वो करने वाले हैं और इसके साथ ही पांचवी गारंटी का भी ऐलान करेंगे केजरीवाल। छठी बार उत्तराखंड के दौरे पर केजरीवाल आ रहे हैं। Dehradun के परेड ग्राउंड पर आज उनकी एक बड़ी रैली आयोजित है। आज से आम आदमी पार्टी उत्तराखंड में नवनिर्माण के लिए नव परिवर्तन अभियान की शुरुआत करने वाली है। क्या है टारगेट? तीन लाख नव परिवर्तन प्रमुख बनाने हैं, ये लक्ष्य लेकर चलेगी रैली। इसके लिए आम आदमी पार्टी संयोजक और दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल एक बार फिर उत्तराखंड के दौरे पर हैं और देखिए ना किस तरीके से बिसात बिछाने की कोशिश है कि छठा ये दौरा है अरविंद केजरीवाल का। और नए साल पर आम आदमी पार्टी ने उत्तराखंड में नवनिर्माण के लिए नव परिवर्तन का नारा दिया है। आज के कार्यक्रम से अरविंद केजरीवाल पांचवी गारंटी का भी ऐलान करेंगे। इससे पहले अगर आप बात करते हैं तो आम आदमी पार्टी ने उत्तराखंड में बिजली, रोजगार, तीर्थ यात्रा और महिला सम्मान के नाम पर चार गारंटी ऑलरेडी किए हैं और अब पांचवी गारंटी की बारी है। देखना होगा कि ये कौन सी गारंटी होगी जिसे लेकर आज अरविंद केजरीवाल दिल्ली से Dehradun आए हैं। बड़ी कार्यक्रम और बड़ी आयोजन जहां एक परिवर्तन का संकल्प लेकर ये यात्रा निकलेगी। बड़ी बात यह है कि यहां से टारगेट किया जा रहा है कि तीन लाख प्रमुखों को जोड़ा जाएगा, यानी कि संगठन मजबूत करने की कोशिश होगी, अपनी पार्टी को मजबूत करने की कोशिश।
एक और परंपरागत राजनीति करने वाले दल भारतीय जनता पार्टी कांग्रेस अपने लाभ की बात कर रहे हैं, वहीं आम आदमी पार्टी उत्तराखंड की जनता के मुद्दों पर आगे बढ़ रही है, अपनी रणनीति को धार दे रही है। इसी रणनीति के तहत हमने जनता के मुद्दों को जनता के बीच में लेके गए थे, जिसमें जनता को तीन सौ यूनिट बिजली देने की बात कही गई थी, युवाओं को रोजगार देने की बात कही गई थी, बुजुर्गों को तीर्थ यात्रा कराने की बात की गई थी और महिलाओं के सशक्तिकरण के लिए हजार रुपये प्रति माह उनके खाते में देने की बात की गई थी। उन चारों अभियानों का जो अभी तक हमने रजिस्ट्रेशन किया धरातल पर, उसका बहुत अच्छा रिजल्ट आम आदमी पार्टी को मिला है।
दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल आज Dehradun दौरे पे आएंगे और इसी परेड ग्राउंड में एक वो बड़ी जनसभा को संबोधित करेंगे। और आप पीछे की साइड आप देखेंगे तो बड़ी संख्या में यहाँ पर कुर्सियों का अरेंजमेंट किया गया है ताकि एक संदेश आम आदमी पार्टी देने का कोशिश कर रही है कि उत्तराखंड में जो चुनाव होने वाले हैं उसमें बहुत मजबूती स्थिति पर आम आदमी पार्टी यहाँ चुनाव लड़ने जा रही है। सामने मंच बनाया हुआ है और मंच पर तमाम पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारी रहेंगे। तकरीबन दो बजे का समय यहाँ तय किया गया है, निर्धारित किया गया है जब अरविंद केजरीवाल यहाँ आएंगे। उससे पहले वो पार्टी के पदाधिकारियों के साथ बैठकर बैठक करेंगे और चुनावी रणनीति पर चर्चा करेंगे। आगामी दिनों में क्योंकि बहुत कम समय बचा है उत्तराखंड में चुनावों को लेकर, पार्टी को टिकटों को लेकर सबसे बड़ा मंथन करना है, किस आधार पर पार्टी टिकट देगी, क्या कुछ फार्मूला होना चाहिए, इन तमाम चीज़ों पर वो पार्टी के वरिष्ठ पदाधिकारियों के साथ चर्चा करेंगे। और ये एक लक्ष्य निर्धारित किया गया है। और जिस तरह से आप देख रहे हैं कुर्सियों का अरेंजमेंट, तकरीबन आठ हज़ार कुर्सियाँ बताई जा रही हैं। यहाँ पे आठ हज़ार कुर्सियाँ लगाई गई हैं लोगों को बैठने के लिए और प्रदेश के अलग अलग विधानसभाओं से यहाँ लोगों को लाया जाएगा। तो एक यहाँ क्योंकि इससे पहले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और राहुल गांधी की रैली भी हो चुकी है और बड़ी संख्या में लोग यहाँ आए थे। लेकिन आज ये देखना होगा कि अरविंद केजरीवाल की जो रैली यहाँ होने जा रही है उसमें कितनी बड़ी संख्या में लोग आते हैं, ताकि आम आदमी पार्टी पिछले एक साल से जो लगातार यहाँ तैयारी कर रही है उसका कितना प्रभाव लोगों पर पड़ा है। पार्टी के प्रवक्ता नवीन प्रसाली जी हमारे साथ हैं। प्रसाली जी, कितनी संख्या आ रही है और क्या कुछ कार्यक्रम है?
देखिए, आज की इस ऐतिहासिक रैली में पूरा जनसैलाब उमड़ के आ रहा है। जो अभी तक सूचना मिली है कि लोग सर्वे चौक पर इकट्ठा हुए हैं और आगे राजपुर रोड में इकट्ठा हुए हैं, नीचे तहसील चौक पर इकट्ठा हुए हैं। वो लोग अपने अपने दल बल के साथ बन्नू स्कूल से होते हुए चल रहे हैं और भारी संख्या में आज यहाँ पर भीड़ देखने को आपको मिलेगी। और चारों तरफ जिस प्रकार से आज ये ऐतिहासिक मैदान सजा हुआ है और अरविंद केजरीवाल जी को सुनने के लिए लोग आ रहे हैं, उससे ये रैली ऐतिहासिक होगी, क्योंकि आप देख रहे हैं कि बीस इक्कीस साल से यहाँ पर जुमलेबाजी का जो दौर था, उस दौर का अंत आज की इस ऐतिहासिक रैली से होने वाला है।
क्या कुछ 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 बड़ी घोषणा भी करेंगे, क्योंकि केजरीवाल जब आते हैं तो कुछ गारंटी जरूर देके जाते हैं, तो कैसी उम्मीद है?
देखिए, अरविंद केजरीवाल जी जब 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 भी आते हैं जनहित में हमेशा कुछ न कुछ वो गारंटी देते हैं और इस बार भी वो क्या कहेंगे इसका हम सबको इंतजार है, आपको भी इंतजार रहेगा और आपके प्रतिष्ठित चैनलों के माध्यम से पूरे प्रदेश की जनता तक ये बात जाएगी। और थोड़ा सा इंतजार और करना पड़ेगा, जल्दी ही यहाँ पर आ, हमारे सारे नेता आएंगे और अरविंद केजरीवाल जी भी हमारे शीर्ष नेता पहुँचेंगे, तो उनको सुनने के लिए आज सब हम इंतजार कर रहे हैं, उत्सुक हैं।
काफ़ी उत्सुक हैं, कार्यकर्ताओं में जोश है, क्योंकि अरविंद केजरीवाल की ये पहली उत्तराखंड में जनसभा हो रही है और इस जनसभा के माध्यम से नव परिवर्तन सभा के जरिए पूरी तरह से एक संदेश देने की आम आदमी पार्टी कोशिश कर रही है कि उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी ने अपनी पकड़ मजबूत कर दी है और आने वाले विधानसभा चुनावों में एक मजबूत स्थिति में आम आदमी पार्टी उभर कर सामने आएगी। Dehradun से अपने सहयोगी क्रिस्टोफर लॉरेंस के साथ पंकज राणा, ABP Ganga.
तो आपकी कोशिश होगी जनता के बीच एक मजबूत विकल्प बनने की। आइए आगे बढ़ते हैं। Dehradun से अगली खबर है, जहां हरक सिंह रावत और बीजेपी विधायक दिलीप रावत के बीच जुबानी जंग जो है वो तेज हो चुकी है। परिवारवाद पर दोनों नेताओं की जुबानी जंग तेज हुई है। हरक सिंह ने पुत्र वधू के लिए लैंसडाउन से टिकट की पेशकश की है। दिलीप रावत ने कहा कि मेरी सीट है, गिद्धों की नजर है इस पर। हरक सिंह रावत ने दिलीप रावत की सीट की पेशकश की है। ऐसे में जो जुबानी जंग है एक सीट को लेकर तेज होती दिखाई दे रही है। उत्तराखंड कांग्रेस में शामिल होंगे अनंत राम चौहान, ये बड़ी खबर है। आप नेता और पूर्व I P S अनंत राम चौहान के शामिल होने की खबर मिल रही है। पुरोला से भाजपा के पूर्व एम एल ए हैं मालचंद भी शामिल हो सकते हैं। पुरोला से वर्तमान विधायक कांग्रेस के राजकुमार ने भी बीजेपी का दामन थाम लिया है। ऐसे में बीजेपी के पूर्व विधायक आज कांग्रेस में शामिल हो सकते हैं। तो देखिए, चुनाव सर पर है और ऐसे में दल बदल की प्रक्रिया भी चल रही है।
उत्तराखंड के कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल जी हमारे साथ मौजूद है बातचीत के लिए। सर, आज आप लोगों की प्रेस वार्ता है बड़ी, क्या कुछ होने वाला है? कई लोगों की ज्वाइनिंग की भी खबर आ रही है,
कुछ लोग सीनियर लोग हैं और वो ज्वाइन करना चाहते हैं, वो ज्वाइन भी होंगे और उसके बाद प्रेस के आप लोगों के माध्यम से अपनी बात आम लोगों तक, हमारे स्टेट तक, हमारे राज्य तक पहुंचाने का भी काम होगा।
कैंपेन भी लॉन्च किया जा रहा है, ऐसा बताया जा रहा है कि आज कांग्रेस पार्टी अपने पूरे कार्यक्रम के साथ कैंपेन भी लॉन्च करेगी।
कैंपेन एक जो हमारा थीम सॉन्ग है, वो थीम सॉन्ग हम आज लॉन्च कर रहे हैं। उसी मौके पर जब आप यहाँ पर होंगे तो उसी मौके पर उसको भी लॉन्च किया जाएगा।
टिकट को लेकर कब तक घोषणा होगी, क्योंकि काफी सारे लोग ऐसे हैं जो संभावित उम्मीदवार वो आ रहे हैं।
हमारी पार्टी स्तर पर पूरी तैयारी है, लेकिन टिकट की घोषणा तभी हो सकती है जब चुनाव आयोग चुनाव का शेड्यूल जारी करें। उसके पहले प्री मेच्योर्ड हम जारी नहीं कर सकते हैं, क्योंकि चुनाव आयोग स्पष्ट रूप से जब ये जारी करेगा कि हमने चुनाव की घोषणा कर दी है तो हम हमारी पूरी तैयारी है। हम जैसे ही घोषणा होगी उसी के दो तीन दिन के अंदर हम एक लिस्ट जारी करेंगे। अब देखिए कौन ज्वाइन होता है, वो तो अभी आधे घंटे का समय है, इसलिए समय बताएगा।
शुक्रिया हमसे बातचीत करने के लिए। यह हैं उत्तराखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल, जिनका कहना है कि जिस तरीके से उत्तराखंड के अंदर कांग्रेस पार्टी लगातार आगे बढ़ रही है, इसी को लेकर आज कैंपेन सॉन्ग भी जारी करेंगे और उसके अलावा कुछ लोग भी शामिल होंगे। दर्शन विपिन के साथ अविनाश तिवारी, ABP Ganga, दिल्ली।
बताएं आपको कि विधानसभा चुनाव को लेकर उत्तराखंड कांग्रेस चुनावी गीत भी लॉन्च करेगी। बताया जा रहा है कि अब से थोड़ी देर में दफ्तर पर यह गाना लॉन्च हो जाएगा। तो देखिए, चुनाव को लेकर दमखम भरने के लिए, कार्यकर्ताओं में जोश भरने के लिए चुनावी गीत का एक प्रचलन है और इसी क्रम में माना यह जा रहा है कि कांग्रेस के दफ्तर से कांग्रेस की थीम सॉन्ग को भी लॉन्च किया जा सकता है। इसी गीत के साथ, इसी थीम सॉन्ग के साथ प्रचार प्रसार के लिए तमाम कार्यकर्ता मैदान में उतरते हैं। तो देखिए आप कि उत्तराखंड में जैसे जैसे चुनाव नजदीक आता जा रहा है, वैसे वैसे राजनीतिक सरगर्मी भी बढ़ती जा रही है। पिथौरागढ़ में कांग्रेस ने युवा सम्मेलन करके अपनी ताकत दिखाई। कांग्रेस ने ए पी एस चौराहे से पौड़ गांव तक युवा रैली निकाली और फिर पौड़ में ही जनसभा भी की। इस दौरान पूर्व विधायक कांग्रेस नेता मयूर मयूख महर ने बेरोजगारों को लेकर सरकार पर हमला बोला।
हमने बहुत समन्वय करके दे रहे हैं और भी गहराई से छानबीन करके ऐसे लोगों को देंगे जो जीतेंगे भी और काम भी करेंगे। आ, हम उस समाज के लोगों से हमारी बातचीत हुई है और उस बातचीत के आधार पर हम कदम उठाए।
चुनाव आते ही जहां एक तरफ पार्टियां अपनी तैयारियों में जुटी हुई हैं, तो वहीं पार्टी के नेताओं के बगावती सुर लगातार पार्टी की मुश्किलें बढ़ा रहे हैं। रुद्रप्रयाग से कांग्रेस नेता हैं अर्जुन सिंह।
और इन्होंने टिकट बंटवारे से पहले ही अपने बागी तेवर दिखाते हुए पार्टी को चेतावनी दे दी है। उन्होंने कहा है कि अगर पार्टी उन्हें टिकट नहीं दिया तो दूसरे दलों का हाथ थाम लेंगे या फिर निर्दल ही मैदान में उतर जाएंगे। कांग्रेस नेता अर्जुन सिंह गहरवार ने कहा कि कांग्रेस को जमीनी सर्वे कराना होगा, सर्वे के आधार पर ही टिकट देना होगा। इस दौरान उन्होंने सत्ताधारी पार्टी बीजेपी पर भी जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि बीजेपी ने पिछले पांच सालों में ऐसा कोई भी विकास कार्य नहीं किया है जिसे वो अपनी उपलब्धि बता सके।